हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल apna ghar advice में। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। आप ये जो plan देख रहे हैं काफ़ी बेहतर, काफ़ी उम्दा plan है और ये ELEVATION VIEW है, यानी देखने में ही आपको समझ में आ रहा है कि ये इसका ELEVATION VIEW है, दिखने में किस तरह से दिख रहा है। टोटल इसको हम आपको कस्टमाइज़ करके बताएंगे कि आप क्या साइज पकड़ सकते हैं, क्या साइज नहीं पकड़ सकते हैं, किस किस मेटल का यूज़ कर सकते हैं। चलिए plan की तरफ बढ़ते हैं। plan की तरफ आइएगा तो जब इसका फ़ोटो फॉर्मेट कन्वर्ट किया गया तो वो देख लीजिए, फ़ोटो में जाके ये इस तरह का बनता है। यानी जब आप फ़ोटो बनाइएगा इसका तो ये फ़ोटो में इस तरह का दिखता है, दिखने में ही समझ में आ रहा है, काफ़ी सुंदर दिख रहा है और डुप्लेक्स व्यू है। और सबसे बड़ी चीज़ कि आप गांव में भी इस तरह का घर बना सकते हैं, बहुत बड़ी चीज़ है। चलिए, और अगर plan बनवाना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में है और कॉल करने का टाइम आप सुबह नौ बजे से लेकर शाम के सात बजे तक आप कॉल कर सकते हैं। चलिए plan की तरफ बढ़ते हैं। plan की तरफ आइएगा तो ये plan है। ये आपको six bedroom, five bedroom, eight bedroom और सबसे बड़ी चीज़ देखिए, हम ELEVATION डिस्कस कर रहे हैं तो आप किसी भी साइज में, लेकिन कम से कम चौड़ाई यहाँ से यहाँ तक इस फेज़ की चालीस फीट होनी चाहिए। अगर आपको इस तरह का plan चाहिए तो आपकी चौड़ाई कम से कम तीस में ही बन सकता है, लेकिन इतना बेटर नहीं दिखेगा। कम से कम चालीस से पैंतालीस फीट ये चौड़ाई आपको मस्ट है कि चाहिए। तो चलिए plan की तरफ बढ़ते हैं। जब आप plan की तरफ आइएगा तो हम क्लियर करते हैं। जैसे आप यहाँ आते हैं तो ये बाउंड्री वॉल डिज़ाइन किया गया। बाउंड्री वॉल डिज़ाइन है, बाउंड्री वॉल में टाइल्स का वर्क किया गया है, लाइट है, लैंप लाइट यूज़ है, यहाँ गेट है, गेट से आप जैसे ही इंटर करते हैं तो यहाँ पर पार्किंग है। आप सबसे बड़ी चीज़ आपके माइंड में ये चीज़ का चल रही है कि अब मेरे घर का ELEVATION इसी तरह बनाना, तो आप plan बनवाएं, इस तरह का ELEVATION बन जाएगा। जी प्लस टू का plan है। अंदर आते हैं तो यहाँ पर गेट है, जो वुडन गेट का यूज़ किया गया है, जो आप देख रहे हैं लकड़ी का गेट है। यहाँ पर विंडो है, ये विंडो है। चलिए plan के अगले फेस में बढ़ते हैं। जब आप plan के अगले फेस में आइएगा तो हम आपको और चीज़ें क्लियर करेंगे। चलिए ठीक है, यहाँ पर जब आप आते हैं तो सबसे बड़ी चीज़ कि हम बता रहे हैं, देखिए ये बाउंड्री वॉल से इन्होंने चारों तरफ अपने plan के लिए रास्ता छोड़ा है, तो चारों तरफ रास्ता है इस plan का। और दूसरी चीज़ क्या है कि आप नॉर्मल सा ये घर जब ग्राउंड पे बने हैं तो कुछ खास नहीं दिखे, ये आपको भी समझ में नॉर्मल सा छत निकाल के यहाँ पार्किंग है, पार्किंग है, यहाँ पर सीढ़ी घर है, पीछे से सीढ़ी घर उठाया गया है, जो आपको साफ समझ में आ रहा है कि सीढ़ी घर है। येलो कलर का हमने पेंट है, टोटल बीम का डिज़ाइन है, बीम को डिज़ाइन कर करके, और ये आप आयरन स्टील किसी भी तरह का रॉड डलवा सकते हैं, देखने में अच्छा दिखेगा। चलिए अगले फेस पे बढ़ते हैं। अगले फेस में तो यहाँ पर बड़ा बड़ा विंडो का यूज़ किया गया, आप कर सकते हैं, नहीं है तो आप वुडन विंडो भी लगा सकते हैं, वो अलग चीज़ है। नीचे नॉर्मल सा है, और जैसे आप ऊपर आते हैं फर्स्ट फ्लोर पे, फर्स्ट फ्लोर पे आने के बाद जो आपके नीचे में जो आपकी नीचे में पार्किंग थी ऊपर में वो गैलरी बन जाती है, तो वो भी अच्छी चीज़ है कि ऊपर में गैलरी बन गई। और गैलरी बनने के बाद ऊपर में ये डुप्लेक्स भी हुआ, यानी कि यहाँ पे जो डिज़ाइन बनता है ये बीम के थ्रू इसे यहाँ से यहाँ तक एक फीट, दो फीट, ढाई फीट बाहर निकाला जाता है घर के एरिया से। नीचे में बीम पड़ती है उसके एरिया से, और ब्रिक वर्क होता है इसके ऊपर। ज़्यादा टफ नहीं, ईजी डिज़ाइन है ये। फिर यहाँ से भी सेम पोजीशन करके और सामने में आप बड़ा सा विंडो, ये लिंटर कास्ट होगा आपका ये हिस्सा। ऊपर में भी आपका लिंटर कास्ट होता है, यानी आरसीसी एरिया कास्ट किया जाता है। जैसे कि आप लिंटर, हम लिंटर इसलिए बोल रहे हैं कि आपको समझने में आसानी पड़े। चलिए उसके बाद हम आपको बताते हैं कि ये रेलिंग है, तो रेलिंग भी ज़्यादा हाई रेंज की नहीं है। आप यहाँ देख रहे हैं आयरन प्लेट लगा, सॉरी आयरन पाइप लगा हुआ है और सामने में टोटल कांच का डिज़ाइन है। तो देखने में व्यू खुल रहा है, कलर भी इसका येलो कलर ज़्यादा बेटर दिख रहा है। फिर आप दूसरी तरफ आते हैं, यहाँ भी गेट लगा के इन्होंने बालकनी का यूज़ किया। चलिए अगले फेस में बढ़ते हैं। अगले फेस यानी लास्ट फ्लोर पे। लास्ट फ्लोर पे जब आइएगा तो जैसे जैसे फ्लोर ऊपर उठता गया plan में plan को छोटा करना पड़ेगा आपको। जैसे जैसे छोटा कीजिए plan को, लुक खुलता जाएगा। ऊपर आते हैं, ऊपर इन्होंने एक से दो रूम पक, एक रूम पकड़ा है। तो ऊपर आने के बाद इनका जैसे आप बाहर निकलते हैं यहाँ से तो आप गैलरी में आते हैं। ये आपकी गैलरी है जो देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रही है। और ये देखिए यहाँ पर भी हमने वही ब्रिक वर्क का डिज़ाइन है। ज़्यादा लो कॉस्ट घर है, ज़्यादा हाई कॉस्ट नहीं है, लो मेंटेनेंस है और अच्छा घर है। तो जैसे आप ऊपर में आते हैं इस फेस में देखिए, इस फेस में आपको ओटीएस छोड़ना पड़ेगा, उसके बाद आपको स्टील पाइप लगानी पड़ेगी। तो ये भी लुक में कुछ और ज़्यादा डिफरेंस दिखा रहा और ज़्यादा लुक अच्छा दिख रहा है आपका। फिर आते हैं हम लोग जो सीधे ऊपर, जो सीधे ऊपर का मतलब है, देखिए यहाँ छत से सीढ़ी घर है, सीढ़ी घर से आप सीधे छत से ऊपर आ जाते हैं, ये छत है आपका। स्लैब पे आते हैं तो स्लैब पर आने के बाद सबसे मस्ट हो जाता है कि घर में हर चीज़ में कुछ ना कुछ डिज़ाइन होना चाहिए। यहाँ पर आपका पारापीट वाल है, पारापीट वाल जो छत की दीवार होती है उसे पारापीट वाल कहते हैं। तो ये देखिए इसको जो डिज़ाइन किया गया है, जो कॉलम है, छोटा छोटा कॉलम आप छत कास्ट के टाइम में ही परवाते हैं, तो छोटा छोटा कॉलम यहाँ कास्ट होगा, सब में ब्रिक वर्क और ये टोटल प्लास्टर का डिज़ाइन है। ये प्लास्टर को हाइट दे दे के एक एक इंच एक्स्ट्रा निकाल के ब्रिक वर्क और प्लास्टर का डिज़ाइन है। तो आप इस तरह का घर अगर बनवाना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिए। ELEVATION VIEW था, मैं आपको पहले ही बताऊँ, और इसका कोई भी plan का डिस्कस हम नहीं करेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं plan बनवाइएगा तो ज़रूर हम plan का डिस्कस अगली बार लेकर आएंगे इस ELEVATION VIEW के सामने। तो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, thank you, धन्यवाद।